हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का kinnauri knitting चैनल में। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारा सा, यूनिक सा दो रंगों में sweater ka design शेयर करने वाली हूँ। तो ये sweater ka design आप लोग बच्चों के लिए, लेडीज़ के लिए बना सकते हैं, जैसे new born baby, baby girl, baby boy, jacket, कोटी, कार्डिगन, sweater कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारा डिज़ाइन बनेगा पाँच फंदों के मल्टीपल में। तो पाँच फंदे, पाँच फंदे, पाँच फंदे लगाने हैं। तो उसके अलावा आपने दो फंदा इधर उधर एस स्टिच के लिए ज़रूर रखना है। तो डिज़ाइन की पहली सिलाई, जैसे आप लोगों ने बॉर्डर बनाया तो बॉर्डर का जो भी आपका बेस कलर रहेगा उसको आपने छोड़ देना है। तो वहाँ से आगे आपने ये देखिए, एक सिलाई मैंने सीधी बुनाई दूसरे कलर से की है। तो जैसे ये आपका बॉर्डर है तो बॉर्डर वाले धागे को छोड़कर आपने यहाँ से आगे दूसरा वाला कलर धागा यूज़ करना है। तो मैंने सीधी हाँ, सीधी तरफ से एक सिलाई कंप्लीट करी है, ठीक है। तो चलिए, जैसे आपने एक सिलाई सीधी साइड से बनाना है तो दूसरी सिलाई में हमारा डिज़ाइन बनना है। तो ये देखिए कैसा बनना है डिज़ाइन, तो ध्यान से देखना। तो वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें, अगर आप थोड़ा भी स्किप करेंगे तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो जैसे पहली सिलाई आपने सिंपल बुनी बुनाई करी सीधी साइड से, पूरे फंदे सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट किया। तो ये दूसरी सिलाई है, पहला फंदा उतारा, ठीक है, पहला फंदा उतारा, दूसरे फंदे पर हमने पहला फंदा को छोड़ दिया, इसको हम नहीं गिनेंगे। अब ये पहले फंदे पर एक दो, दो बार हमने रोल किया, ठीक है। फिर दूसरा, तीसरा नंबर, दो फंदे हमने सिंपल बुनाई करा। फिर चौथा नंबर का जो फंदा है उस पर भी दो बार हमने लपेटना है, लपेटा। फिर पांचवा नंबर का फंदा हमने एक सिंपल बुनाई करना है। यही पांच फंदे हमने पूरी सिलाई पर रिपीट करना है। तो ये देखिए, पहले फंदे पर हम दो बार इस तरह से रोल करेंगे, रोल किया, दूसरा फंदा, ये तीसरा फंदा, फिर चौथे नंबर फंदे पर फिर से हम दो बार रोल करेंगे, फिर एक पांचवा फंदा उल्टा। ये हमारे पांच फंदे कंप्लीट हो गए। फिर से पहले नंबर वाले फंदे पर एक दो, दो बार लपेटा, फिर दूसरा, तीसरा, दो फंदे उल्टे, फिर चौथे नंबर वाले फंदे को फिर से दो बार लपेटा, फिर पांचवा नंबर वाला फंदा उल्टा, ठीक है। फिर से ये देखिए, पहले नंबर वाले फंदे को दो बार लपेटा, दूसरा और तीसरा नंबर वाले फंदे को सीधा बुनाई किया, यानी कि उल्टे तरफ से। तो चौथे नंबर वाले फंदे पर फिर से रोल किया, फिर हमारा पांचवा नंबर वाला फंदा उल्टा, ठीक है। फिर से तो इस तरह से डिजाइन की पहली सिलाई आप पूरे फंदे कंप्लीट करेंगे तो लास्ट में आपका एक फंदा उल्टा बनेगा, ठीक है।
डिज़ाइन की तीसरी सिलाई में ध्यान दीजिए, दूसरी सिलाई हमने कंप्लीट करा उल्टे तरफ़ से तो डिज़ाइन की तीसरी सिलाई आपका ये जो हमारा बेस कलर रहेगा वो यूज़ होगा। तो ध्यान से देखिए, पहला फंदा हमने उतारा, अब जो दो हमने दो बार लपेटा था, इस फंदों को, इस फंदे को हमने खोलना है। खोल दिया, फिर बीच के दो फंदे सीधे, फिर जो हमने लपेटा था दो बार, इसको भी खोल दिया। इस तरह से खोलते हुए जाना है, पर बुनाई नहीं करेंगे इसकी हम, ठीक है? इस तरह से खोलेंगे। अब ये जो पांचवा नंबर वाला फंदा है हमारा, ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, ये हमारे चार तो डिज़ाइन के, ये पांचवा नंबर वाला जो हमने सीधी बुनाई करी थी, इसको हमने पाँच फंदे बनाने हैं। एक फंदा ये हुआ, फिर धागा अंदर की तरफ़, दूसरा फंदा हुआ, धागा बाहर की तरफ़, तीसरा फंदा हुआ, धागा अंदर की तरफ़, चौथा फंदा हुआ, धागा बाहर की तरफ़, ये हमारे पाँच फंदे हो गए। तो आपका जो पांचवा नंबर वाला फंदा है पूरी सिलाई में इसी तरह से बनेगा, ठीक है। तो अब ये हमारा खोलने का फंदा है, इस तरह से खोल दिया, इसको बनाना नहीं है, ठीक है। बीच के दो फंदे सीधे, फिर ये खोलने का फंदा खोल दिया, फिर से ये जो पांचवा नंबर का फंदा है इस पर हमने पाँच फंदे बनाने हैं। एक फंदा धागा अपनी तरफ, दो फंदा धागा बाहर की तरफ, तीन फंदा धागा अंदर की तरफ, चार फंदा धागा बाहर की तरफ, पांच फंदा, पांच फंदा बनाया। फिर से ये हमारा दो बार रोल किया हुआ फंदा को खोलेंगे, बीच के दो फंदे सीधे, फिर से ये रोल किया हुआ फंदा इसको खोलेंगे इस तरह से, ठीक है। फिर से इस फंदे पर, पांचवें नंबर वाले फंदे पर फिर से हमने पांच फंदे बनाने हैं। एक फंदा ये हुआ, दूसरा अंदर की तरफ, तीसरा फंदा बाहर की तरफ, चौथा फंदा अंदर की तरफ, पांचवा फंदा बाहर की तरफ। आपने फंदे को छोड़ना नहीं है, ठीक है। इस तरह से पांच फंदे बनाए। फिर से खोलना है इसको, खोल दिया, दो फंदे सीधे, फिर से हमारा रोल किया हुआ फंदा को खोलना है, फिर से ये हमारा एक फंदा पर पांच फंदा करना है। तो इस तरह से डिज़ाइन की तीसरी सिलाई आप उल्टे तरफ से पूरे फंदे इस तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। ये हमारी डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधे तरफ से कंप्लीट हो गई। तो चलते हैं डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से। तो ये देखिए, पहला फंदा हमने उतारा, जो हमने तीसरे फंदे में उतारे फंदे क्रीम कलर वाला उतारना है, फिर बीच के दो फंदे की बुनाई करना है, फिर जो उतारा हुआ फंदा उतारना है, ठीक है। फिर धागा बाहर की तरफ करेंगे। जो हमने एक फंदे से पांच फंदे बनाए हैं उल्टे तरफ से, हमने इन फंदों को एक एक करके बाहर की तरफ बनाना है। ये पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। ये हमने पाँच फंदे बनाए, ठीक है? धागा अपनी तरफ़, ये हमारा उतारा हुआ फंदा उतारना है। डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ़ से। बीच के दो फंदे की बुनाई करेंगे, फिर से उतारा हुआ फंदा उतारेंगे, धागा बाहर की तरफ़। जो हमने एक फंदे के पाँच फंदे करे थे, उनको हमने सीधे साइड बनाना है। पर ये हमारी चौथी सिलाई उल्टे तरफ़ से है, पर इन पाँच फंदों की हमने सीधे तरफ़ बुनाई करनी है, इस तरह से। फिर से धागा अपनी तरफ़, उतारा फंदा उतारा, बीच के दो फंदे की बुनाई करी, फिर उतारा फंदा उतारा, धागा पीछे, फिर से ये पाँच फंदे, एक, दो, तीन, चार और एक पाँच। पाँच फंदों की हमने सीधी बुनाई करी, धागा अपनी तरफ़, उतारा फंदा को उतार दिया, बीच के दो फंदे उल्टे, फिर से उतारा फंदा को उतार दिया, धागा पीछे, फिर से पाँच फंदे सीधे। तो इस तरह से डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ़ से पूरे फंदे इस तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की हमारी चौथी सिलाई उल्टे तरफ़ से कंप्लीट हो गई। तो चलते हैं डिज़ाइन की पांचवी सिलाई सीधे साइड से। ये देखिए, शुरू का एक फंदा सीधा, जो हमने उतारा फंदा है उतारना है, ठीक है? उतारा फंदा उतारना है, बीच के दो फंदे सीधे, फिर से उतारा फंदा उतारना है। डिज़ाइन की पांचवी सिलाई है सीधी साइड से, फिर धागा अपनी तरफ़। जो पाँच फंदे हमने उल्टे तरफ़ से सीधे बनाए थे, अब ये हमारे पाँच फंदे सीधे तरफ़ से उल्टे बनेंगे। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा पीछे, बस यही फंदे पूरी सिलाई पर रिपीट करनी है। उतारा फंदे को उतारते हुए जाएँ, बीच के दो फंदे की बुनाई, फिर उतारेंगे धागा अपनी तरफ़, पाँच फंदे हम उल्टे बनाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। जो हमने एक फंदे के पाँच फंदे बनाए थे, वही ये हमारे पाँच फंदे हैं। उतारा फंदा उतारा, बीच के दो फंदे सीधे, फिर उतारा फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ़, फिर से पाँच फंदे उल्टे। तो इस तरह से डिज़ाइन की पांचवी सिलाई सीधे साइड से आपके पास जितने भी फंदे हैं इस तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। उतारा फंदा उतारेंगे, दो फंदे सीधे, फिर उतारा फंदा उतारेंगे धागा अपनी तरफ़, फिर पाँच फंदे उल्टे बनाएँगे। तो इस तरह से पांचवी सिलाई कंप्लीट करेंगे। ये हमारी डिज़ाइन की पांचवी सिलाई उल्टे तरफ़ से कंप्लीट हो गई। तो चलते हैं डिज़ाइन की छठी सिलाई उल्टे तरफ़ से। पहला फंदा उतारा, छठी सिलाई उल्टे तरफ़ से जो उतारा फंदा उतारना है, बीच के दो फंदे उल्टे, फिर से उतारा फंदा को उतारना है। इस तरह से उतारना है, ठीक है। अब क्या करना है, ये पाँच फंदों का हमने एक करना है। जो एक फंदे में हमने पाँच फंदे किए थे, इन्हीं पाँच फंदों को हमने एक करना है इस तरह से। तो अगर आपसे इस तरह से नहीं हो रहा तो आप crochet की मदद से भी कर सकते हैं। ये देखिए, हमने पाँच फंदों का एक किया, ठीक है। फिर से उतारा फंदा उतारा, दो फंदे की बुनाई करी, उतारा फंदा उतारा, जो उतारा हुआ इधर उधर उतार रहे हैं हम फंदे, बीच में दो फंदे हैं हमारे, ठीक है। फिर से पाँच फंदों का एक करेंगे। इस तरह से पाँच फंदों का एक किया, फिर से उतारा फंदा उतारेंगे, बीच के दो फंदे उल्टे, फिर उतारा फंदा उतारेंगे, पाँच फंदा एक करेंगे। तो इस तरह से डिज़ाइन की छठवीं सिलाई उल्टे तरफ़ से बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की छठवीं सिलाई उल्टे तरफ़ से आपके पास जितने भी फंदे हैं, उतारे फंदे उतारे, जो बीच के दो फंदे की बुनाई करनी है, पाँच फंदों का एक करना है। इस तरह से छठवीं सिलाई बनाकर कंप्लीट करेंगे आपके पास जितने भी फंदे हों। हमारी डिज़ाइन की छठी सिलाई उल्टे तरफ़ से कंप्लीट हो गई। तो ये डिज़ाइन की सातवीं सिलाई है उल्टे तरफ़ से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहला फंदे की हम बुनाई करेंगे। पहले फंदे की बुनाई करेंगे तो लेकिन यहाँ पर हमारा कलर धागा चेंज होगा, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर कलर धागा चेंज होगा। तो अब हमने इन फंदों को ट्विस्ट करना है। तो देखिए कैसे करना है। ये जो चार फंदे हैं, दो, एक इधर उतारा फंदा और एक ये हमारा उतारा फंदा। पहले इस वाले फंदे को हम इस सिलाई पर लेंगे, फिर बीच के दो फंदे इधर लेंगे, फिर उधर वाला उतारा फंदा इधर सामने लाएँगे इस तरह से। फिर अब इन चार फंदे की बुनाई करेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये चार फंदे हमारे ट्विस्ट हो गए।
और ये जो बीच में हमने एक के पांच फंदे बनाए थे वो अब एक किया था हमने, एक फंदा सीधा, ठीक है। फिर से ये हमारे ट्विस्ट करने के फंदे, इसको छोड़ देंगे, बीच के दो फंदे इस तरह सीधे सिलाई पर लेंगे, फिर सामने वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे, फिर दो फंदे इसमें लगाएंगे सिलाई पर, फिर पीछे वाला फंदा जो उतारा फंदा सामने लेकर आएंगे, फिर इन चार फंदों की बुनाई, दो, तीन, चार, फिर से हमारा एक फंदा सीधा, फिर से इन फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे। आपने इस फंदे को छोड़ देना है, बीच के फंदे सीधे सिलाई पर ले, पीछे वाला फंदा भी छोड़ देना है, सामने वाला फंदा उल्टे सिलाई पर लेकर फिर दो फंदों को ले, फिर पीछे वाला फंदा सामने लाकर सिलाई पर लगाकर चार फंदों की बुनाई करनी है, ठीक है। इस तरह से फिर से बीच का ये जो एक फंदा सीधा, फिर से ट्विस्ट करेंगे, छोड़ देंगे इनको, दो फंदे को इस तरह से बीच के फंदे को सीधे सिलाई पर लेंगे, फिर इसको भी छोड़ देंगे, फिर सामने वाला उतारा फंदा उल्टे सिलाई पर लेकर फिर दो फंदे लेंगे, फिर पीछे का फंदा सामने लाएंगे, फिर इन चार फंदे की बुनाई करेंगे। तो इस तरह से डिज़ाइन की सातवीं सिलाई सीधे साइड से आपके पास जितने भी फंदे हो इस तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की सातवीं सिलाई हमारी सीधे तरफ से कंप्लीट हो गई। तो डिज़ाइन की आठवीं सिलाई पूरे फंदे हम उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की हमारी आठवीं सिलाई पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की हमारी आठवीं सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट हो गई। तो डिज़ाइन की नौवीं सिलाई सीधे तरफ से पूरे फंदे सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की नौवीं सिलाई सीधे तरफ से पूरे फंदे, जितने भी फंदे हो आपके पास, पूरे फंदे सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी डिज़ाइन की नौवीं सिलाई सीधे साइड से कंप्लीट हो गई। तो दसवीं सिलाई में आपने वही डिज़ाइन रिपीट करना है। ये बहुत ही प्यारा सा sweater ka design बनकर आएगा। तो ये डिज़ाइन आप लोग बच्चों के लिए एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो जैसे आप लोगों को यहाँ पर मेरी डिज़ाइन समझ नहीं आती है तो अबाउट सेक्शन में जाकर मेरे दूसरे चैनल का लिंक है, तो वहाँ से भी आप ये डिज़ाइन सेम यही डिज़ाइन सीख सकते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगती है, समझ आती है, तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। तो ठीक है दोस्तों, बाय, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो एक बार ये डिज़ाइन आप अपने बच्चों के लिए टोपी में, कहीं पर भी sweater में ज़रूर ट्राई करें। तो बाय दोस्तों, thank you.